जय श्री कृष्ण। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। 26 मई बड़ा बुधवार, भयंकर सूर्य ग्रहण। आज मैं आपको जानकारी दूंगा। वैसे सूर्य ग्रहण की मैंने कई वीडियो डाली हैं और उनमें उपाय भी मैंने बहुत सारे बताए हैं, आप जा करके उनको जरूर देखें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। आज मैं आपको दूंगा कि भारत के कौन कौन से क्षेत्रों में यह ग्रहण का ज़्यादा प्रभाव रहेगा, भारत के अंदर ग्रहण है या नहीं है, कौन सी राशियां हैं जिनको पुत्र धन प्राप्ति के योग बनेंगे। देखो, एक चीज का ध्यान रखें कि सूर्य ग्रहण हो या चंद्र ग्रहण, उस टाइम पर अंदाज लगाया जाता है कि इन राशियों पर ग्रहण की शुभ दृष्टि है। उसी प्रकार से फिर आने वाला समय कुछ महीने उनके व्यतीत होते हैं। ग्रहण की जैसी दृष्टि होती है उसी प्रकार से इंसान का जीवन बदलता है। आज मैं आपको जो जानकारी देने जा रहा हूं, यह जानकारी बहुत ही जरूरी है और आपको पता भी होना चाहिए कि आपके यहाँ पर ग्रहण है क्या नहीं है, आपकी राशि के लिए ग्रहण कैसा है, गर्भवती महिलाओं को नियमों का पालन करना चाहिए या नहीं करना चाहिए, उनके हस्बैंडों को नियमों का पालन करना चाहिए नहीं करना चाहिए। बहुत सारे कमेंट आए थे तो वो पूछ रहे थे गर्भवती महिलाओं को करना है क्या हस्बैंड को भी उनके को नियमों का पालन करना है, तो वो संपूर्ण जानकारी आज मैं आपको दूंगा। सबसे पहले एक चीज़ का ध्यान रखें कि जिस समय चंद्र ग्रहण प्रारंभ होगा, यानी चंद्र ग्रहण 3:15 से प्रारंभ होगा। एक चीज का ध्यान देना है कि 3:15 से चंद्र ग्रहण प्रारंभ होगा और मालिन्य शुरू होगा, यानी जो छाया होती है ग्रहण की वह चालू होगी 2:16 से। अब भारत के अंदर जब ग्रहण निकलेगा, उदय होगा, तो वो होगा 6, 6:15 के करीबन, जो है 6 बजे चंद्रोदय, 6, 6:30 बजे का टाइम होता है चंद्र ग्रहण का। जब यह ग्रहण समाप्त होगा तो 6:23 पर ग्रहण समाप्त हो जाएगा। तो इससे आप अंदाजा सीधा सीधा लगा सकते हैं कि भारत के अंदर तो यह ग्रहण बहुत ही कम समय के लिए है और काफी ऐसे देश हैं यहाँ पर यह ग्रहण ही नहीं है। सबसे पहला है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के अंदर यानी इस ग्रहण का प्रभाव ही नहीं है, तो यहाँ पर सूतक आदि का विचार भी नहीं रहेगा। वही पंजाब, तीसरा है जम्मू कश्मीर, चौथा है राजस्थान। राजस्थान वालों के बहुत सारे कमेंट थे तो उनको अंदाज लगाना चाहिए कि उनके यहाँ पर ग्रहण का कोई भी प्रभाव नहीं है। उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश, बिहार, तो इन देशों में, इन राज्यों में ज़्यादातर ग्रहण का कोई भी प्रभाव नहीं है। साथ ही दिल्ली में भी बहुत ही कम है, बाकी ना के बराबर है। ये ऐसे राज्य हैं यहाँ पर ग्रहण का कोई प्रभाव नहीं है और इनका विचार भी कम रहेगा। लेकिन यह ग्रहण पड़ रहा है, तो इसलिए गर्भवती महिलाओं को ध्यान विशेष रखना है। जिन राज्यों में ग्रहण पड़ रहा है वहां भी और ना पड़ रहा हो वहां भी गर्भवती महिलाओं को विशेष रूप से फिर भी ध्यान रखना है। कोई भी ऐसी गलती ना करनी है। ज्यादा समय की बात नहीं है, थोड़े समय की बात है, गलतियां आप बिल्कुल ना करें। थोड़े से चावल और अगर आपको गोमती चक्र मिल जाते हैं, 2 गोमती चक्र हाथ में लेकर के 7 बार गर्भवती महिला के ऊपर से उसार करके पीपल वृक्ष के नीचे फेंक दें या बहते हुए पानी में फेंक दें, इससे ग्रहण का प्रभाव नहीं रहता है। गर्भवती महिलाओं को अग्नि नहीं जलानी है, गर्भवती महिलाओं को खाना नहीं खाना है, गर्भवती महिलाओं को कपड़े नहीं धोने। तो ये ग्रहण के जो नियम होते हैं उनको निभाने में कोई परेशानी नहीं है। 2-3 घंटे की बात है, आप जरूर निभाएं, चाहे आपके राज्य में ग्रहण है या नहीं है। दूसरा, इस ग्रहण जो चंद्रोदय होगा उस समय भारत के पूर्वी प्रदेशों में, जैसे बंगाल है, आसाम है, अरुणाचल प्रदेश है, नागालैंड है, त्रिपुरा है, पूर्वी उड़ीसा है, बांग्लादेश, बर्मा, सिंगापुर, ये देश ऐसे हैं जहां पर इनका प्रभाव थोड़ा सा रहेगा। दूसरा, ये जो ग्रहण पड़ रहा है ये वृश्चिक राशि में पड़ रहा है, तो वृश्चिक राशि वालों को विशेष रूप से सावधानी बरतनी है। वृश्चिक राशि अनुराधा ज्येष्ठा नक्षत्र, तो इसलिए वृश्चिक राशि वालों को ग्रहण के समय पर जब ग्रहण चल रहा हो उस समय भगवान की पूजा पाठ पर ध्यान देना है। आपके राज्य में है या नहीं है, लेकिन राशि में वृश्चिक में पड़ रहा है, इस बात का विशेष रूप से ध्यान रखें। तो इस बातों का आपको ध्यान रखेंगे तो आपको जरूर ही लाभ भी मिलेगा। आप कोई भी कार्य भी कर सकते हैं, कोई उपाय कर सकते हैं, आप भगवान की पूजा पाठ ध्यान दे सकते हैं। गर्भवती महिलाएं और उनके हस्बैंड दोनों को नियमों का पालन करना, दीपक आदि ना जलाएं अगर आप जाप करें तो। 6 राशियां मैं आपको बता रहा हूं जो धनवान और पुत्रवान रहेंगे उनको आशीर्वाद मिलेगा। मेष राशि, मेष राशि वाले को धनपुत्र का सुख मिलेगा। दूसरी राशि है सिंह राशि, कार्य सिद्धि, धन और पुत्र का लाभ। कन्या राशि, धन और आर्थिक स्थिति मजबूत होगी, वो साथ ही परिवार में भी खुशी का माहौल रहेगा, तो बहुत सारा लाभ भी आपने को देखने का मिलेगा। धनुराशि, धन का थोड़ा सा हानि है लेकिन लाभ भी उनको ज्यादा है। मकर और मीन राशि, ये राशियां ऐसी जिनको पुत्र, धन, सुख, हर प्रकार के कार्यों में सफलता मिलेगी। अगला है वैशाख में ग्रसोदय होने से विभिन्न देशों के मध्य युद्ध, प्रजा में रोग भय। वैशाख मासे ग्रहणे विनाश मयांति कृपाशलता समुद्गताः। अर्थात वैशाख में ग्रसोदय होने से विभिन्न देशों के मध्य युद्ध, प्रजा में रोग भय तथा ब्राह्मणों में भी अशांति हो सकती है। शराब पीने वालों को कष्ट। अब आप ध्यान देना है कि जो शराब पीते हैं उनको यह ग्रहण हानिकारक रहने वाला है।
कृषि के लिए हानिकारक। तिल, तेल, रुई, मूंग आदि वृद्धि मूल्यों में तेजी होगी। विश्व में दुर्भिक्ष तथा अन्न का यथेष्ट उत्पादन होगा और वहीं कुछ देशों में उपद्रव भी हो सकता है, महामारी जैसे हालात हो सकते हैं। तो इन बातों का भी विशेष रूप से ध्यान दे करके चलना है। जहां पर ग्रहण का कोई सूतक आदि का विचार ना हो तो वहां पर पूजा पाठ आप कर सकते हैं, ज्यादा विचार ना रखें। वहीं इस ग्रहण का जो प्रभाव रहेगा वह भारत के पूर्वी प्रदेशों के अतिरिक्त यह ग्रहण दक्षिण पूर्वी Asia, Japan, Indonesia, Bangladesh, Singapore, Philippines, दक्षिण कोरिया, बर्मा आदि, ऑस्ट्रेलिया में इसका खंगरास रूप दिखेगा। इसके अतिरिक्त यह हिंद महासागर, प्रशांत महासागर, दक्षिण अमेरिका, इन राज्यों में भी इसका प्रभाव रहने वाला है। तो लगभग यह है कि भारत में इसका प्रभाव ना के बराबर है, तो कोई टेंशन लेने की ऐसी बात नहीं है। लेकिन फिर भी जो है नियमों का पालन जरूर करना है, क्योंकि कोई परेशानी नहीं होती, थोड़ी समय की बात है। नियमों का पालन करेंगे तो आपके लिए अच्छा रहेगा और खासकर गर्भवती महिलाओं के लिए। 6 राशियां हैं जो बहुत ही लकी हैं, जिनकी मैंने जानकारी आपको दी है। तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें जिससे सबको पता चल सके और उनको ग्रहण के बारे में भी पता चल सके कि कहाँ कहाँ पर ये ग्रहण का प्रभाव है, कहाँ कहाँ पर नहीं है। इसलिए यह वीडियो मैंने बना करके आपको जानकारी दी है। वैसे जानकारी मैंने अगले वीडियो में भी दे दी थी, लेकिन इसको ध्यान से देखें, ध्यान से सुनें और सभी को जानकारी दें। जिन राज्यों में नहीं है उनकी जानकारी मैंने दे दी है और पूर्वी भारत में इसका थोड़ा सा प्रभाव रहेगा, बाकी और राज्यों में नहीं रहेगा। तो आप इस वीडियो को ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जो भी पहली बार चैनल पर आए उनको हर प्रकार की नॉलेज की वीडियो मेरे चैनल पर प्राप्त होती रहेंगी। तो आप इन नियमों का पालन निभाएं।